तो एक बार सुनो पहले, चाहे आप पीटीआई हो, चाहे आप सेकंड ग्रेड हो, चाहे आप फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हो, लेकिन कांस्टेबल है, रीट है, रीट लेवल सेकंड वन जो भी हो, जो आपका ये पहला टॉपिक करवाया जाएगा ना आपको, वो बड़ा एक सामान्य टॉपिक है। आप अगर वर्ल्ड की जियो शुरू करोगे तो भी आपको ये टॉपिक पढ़ना होगा, अगर आप भारत की जियो शुरू करोगे तो भी ये टॉपिक पढ़ना होगा, अगर आप राजस्थान की जियो शुरू करोगे तो भी ये टॉपिक पढ़ना होगा, मतलब कंपलसरी है ये चीज बिल्कुल, ठीक है। रही बात मेन बात, मेन समस्या ये है कि सर Geography हमारी याद नहीं होती, बहुत बड़ी समस्या आ रही है बच्चों में ये। तो आज से आप ये ठान लो कि आप जहां बैठे हो, जिस जगह बैठे हो, आप जिस टीचर से पढ़ रहे हो, जो आपकी उम्मीदें थी कि सर हमें Geography इस तरीके से पढ़ना चाहिए था, वैसी आपको क्लास मिलेगी। अभी तक ना तो आपने क्लासें लगाई होगी एक आध स्टूडेंट को छोड़कर, और मैं भी आपके लिए नया ही हूँ, पर एक बार आप क्लास लगा के देखो, आज पता लगेगा जो चीज़ टीचर समझा रहा है वो चीज़ समझ में आ रही है कि नहीं आ रही। जिस तरीके से हम समझना चाहते हैं उस तरीके से टीचर पढ़ा रहा है कि नहीं पढ़ा रहा, समझ आ रही बात ये? तो पॉइंट टू पॉइंट आपको नोट करना है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, मैं इस Geography को बिल्कुल जीरो लेवल से लेके चलूंगा, ये ध्यान रखना भी। ऐसा नहीं होगा सीधा ही शीतोष्ण कटिबंध बता दूं तो शीतोष्ण पता ही नहीं अपने को, शीतोष्ण कटिबंध है क्या चीज है, तो बताओ ऊपर से बताने से क्या फायदा है ना। और यही मानूंगा मैं कि आप जब जीरो से ही क्लास के अंदर लेवल लेके बैठोगे तो आपको पढ़ना और समझना बड़ा आसान होगा और आप बहुत चीजें सीख पाओगे ये चीजें, ठीक है ना। तो देखो सबसे पहले जो हमारा एक शब्द है,
टच कर दो इसको, काट दो, हाँ, ऐसे कर दो। नहीं नहीं हाँ बस।
देखो तो ये शब्द है आपका एक भूगोल, ठीक है। आप क्या करो, इसी शब्द को तोड़ो, ऑटोमेटिक इसका अर्थ बाहर आ जाएगा। कैसे? जैसे एक शब्द तो है आपका भू और एक शब्द क्या आ जाएगा, गोल शब्द आ जाएगा। अपने क्या करते हैं, गोल शब्द का अर्थ गोलाकार ले लेते हैं, लेकिन वास्तव में गोल शब्द का अर्थ गोलाकार नहीं लेना है। इस भू शब्द का अर्थ आपको लेना है पृथ्वी से, पृथ्वी, धरती। और इस गोल शब्द का अर्थ जो लोगे इसका मतलब है अध्ययन करना, अध्ययन करना या वर्णन करना। लेकिन अध्ययन और वर्णन किसका करोगे?
पृथ्वी का। जो ये भूगोल शब्द है, मैं आपको इसका अर्थ बता रहा हूं कि भूगोल शब्द का अर्थ क्या होता है। तो भूगोल शब्द का अर्थ है कि भू प्लस गोल, भू शब्द का अर्थ पृथ्वी या धरती, और इस गोल शब्द का अर्थ क्या बताओगे? अध्ययन या वर्णन करना। किसका वर्णन करना? इस पृथ्वी का वर्णन करना। अब इस पृथ्वी का वर्णन हम कैसे करेंगे? आज देखो, इस धरती पर हमें प्रकट रूप से जो भी चीजें अपनी आंखों के सामने पृथ्वी पर जो भी चीजें आज प्रकट रूप से दिखाई दे रही है ना, वो सारी भूगोल है। चाहे मानव, चाहे पेड़ पौधे, चाहे मिट्टी है, चाहे रेत है, चाहे नदियां हैं, चाहे कोई ये कंप्यूटर है, चाहे आपका ये हॉल है, चाहे एक मकान है, चाहे कोई मानव है, चाहे कोई वन्य प्राणी है, चाहे पंखे हैं, ये सारे सारे भूगोल है। अब कहोगे सर पंखे भूगोल कैसे हैं? तो भाई लोहे से बने होंगे। लोहा एक खनिज ही तो है, और खनिज पृथ्वी के अंदर पाया जाता है, नहीं पाया जाता? तो कहने का मतलब यह है कि इस पृथ्वी का जो आप अध्ययन कर रहे हो, इस पृथ्वी पर पाई जाने वाली जो भी सारी चीजें हैं, प्रकट रूप से आपके आंखों के सामने जो चीजें आपको दिखाई देती है वो सारी की सारी क्या हो जाएगी? भूगोल हो जाएगी। बात समझ में आ रही है क्या? लेकिन इस भूगोल शब्द में एक बार मैं यहां एक गोला बनाता हूं, बना दिया, तो ये गोला बना दिया, ठीक है। अब क्या करोगे, ये जो पूरा गोला है ना, आप क्या करो, इसमें एक बार एक लाइन खींच दो। हमें लाइन का नाम नहीं देना, एक बार जो मन करे वहां लाइन खींचो। एक बार मैंने यहां से लाइन खींच दी, ये लो खींच दी, इस गोले के दो टुकड़े हो गए हैं, ये लाइन खींचते ही हो गई ना। लेकिन इस लाइन को खींचते ही इस गोले के जो दो टुकड़े हुए हैं, हम उसे क्या बोलेंगे? तो भाई एक चीज ध्यान रखना, जैसे हमारी चार दिशाएं होती हैं, एक तो ये दिशा पूर्व है, और ये दिशा पश्चिम है आपकी, ये उत्तर है, और ये क्या है, दक्षिण दिशा है। मैंने क्या किया, एक बार इस रेखा को यहां से उठाया और इस गोले के बीच रख दिया, रख दिया। जैसे ये रेखा खींच दी, इस रेखा के ऊपर का हिस्सा आधा भाग दिखाई दे रहा है आपको गोले का, और इस रेखा के नीचे का हिस्सा भी गोले का आधा भाग दिखाई दे रहा है। पहले गोला पूरा पूरा क्या था, सिंगल था। जैसे आपने रेखा खींची, इस गोले के टुकड़े कितने हो गए, दो। लेकिन इस रेखा के उत्तर का हिस्सा कौन सी, ऊपर का हिस्सा कौन सी दिशा में आएगा, तो उत्तर में आएगा ना। तो यही चीज यहां पे है, इस गोले का जो उत्तरी हिस्सा है उसको आप बोल दोगे उत्तरी गोलार्ध। क्या बोलेंगे? उत्तरी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध क्यों कहा? क्योंकि इस रेखा के उत्तरी हिस्से में गोले का आधा भाग होने के कारण आपने इसको उत्तरी गोलार्ध कहा। ऐसे जो दक्षिणी भाग है, तो भाई जो दक्षिणी भाग है इसे आप क्या बोलोगे? इसको आप बोल दोगे दक्षिणी गोलार्ध। क्या बोलेंगे? लेकिन एक शब्द देखो, अब आपके सामने ये गोलार्ध शब्द है, आप इसका संधि विच्छेद करो दीर्घ संधि के अनुसार क्या हो जाएगा? गोला प्लस अर्ध हो जाएगा, मतलब आधे गोले को गोलार्ध बोलते हैं। ये ध्यान रखना, गोलार्ध कभी भी पूरे गोले को नहीं बोला जाता, आधे गोले को ही गोलार्ध बोलेंगे। अब इस गोले का जो उत्तरी भाग है, आधा हिस्सा है, इसको आपने उत्तरी गोलार्ध कहा, और इस गोले का जो आधा हिस्सा दक्षिण में है इसलिए आपने इसको क्या कहा? दक्षिणी गोलार्ध कहा। ये बात समझ में आई। उसके अलावा एक गोला अपने और बना लेते हैं, मान लो ये बना दिया, ठीक है। अब की बार रेखा अपने ऐसे खींच दो, गोले के दो टुकड़े हो गए। अब की बार मैंने इस रेखा को यहां से उठा लिया और उठा करके इस गोले में रख दिया। अब इस रेखा की उस साइड में जो दिशा है वो कौन सी आएगी? पूर्व दिशा आएगी। तो पूर्व दिशा में गोले का आधा भाग होने के कारण आप इसको नाम क्या दोगे? पूर्वी गोलार्ध कहोगे। ऐसे इसको भी क्या बोलेंगे अपने? पश्चिमी गोलार्ध बोलेंगे। बात समझ में आ रही है? जैसे आपने उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध कहा, ऐसे ही आपने पूर्वी और पश्चिमी गोलार्ध कहा। बात समझ में आ रही है ना ये? उसके अलावा भी एक गोला आप और बना लो, ये बना दिया। अब की बार क्या करो, ये दोनों रेखा एक साथ खींच दो, ये खींच दी हमने। अब इस गोले के टुकड़े कितने हो गए? चार टुकड़े हो गए। और जो चार टुकड़े हुए हैं सर, इसका हम नाम क्या देंगे? भाई जैसे आप पूर्व पश्चिम और उत्तर दक्षिण दिशाओं के नाम दे रहे थे, वैसे ही आप क्या करो, इसके भी नाम दे दो। लेकिन ध्यान रखना, अपनी दिशाएं चार ही थोड़ी होती है, चार ही दिशाएं थोड़ी होती है, दस दिशाएं होती है। छत और धरती भी तो होती है ना, दस दिशाएं होती है। लेकिन छत और धरती को छोड़कर हमारी दिशा देखो तो भाई ये रही, ये भी तो दिशाएं होती है कि नहीं होती? मान लो अपने भारत या राजस्थान का कोई एक हिस्सा अगर इस गोलार्ध में होता तो फिर आप क्या बोलते? दक्षिणी पूर्वी गोलार्ध बोलते कि नहीं बोलते? अगर कोई राजस्थान या भारत का हिस्सा इस दिशा में होता तो आप बोलते दक्षिणी पूर्वी गोलार्ध में राजस्थान या भारत स्थित है, अगर ऐसा होता तो।
समझ रही बात ये? लेकिन वास्तव में हमारा राजस्थान तो इस गोलार्ध में है, अपना भारत तो इस गोलार्ध में है। इसीलिए हम कहेंगे कि ग्लोब के उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में अपना भारत या राजस्थान स्थित है। जब भी हमारे से कभी प्रश्न पूछेगा तो ये दो तीन प्रश्न आपसे जरूर करेगा। और वो प्रश्न क्या है, जैसे देखो, एक तो प्रश्न आपसे ये पूछा जा सकता है कि ग्लोब में हमारे भारत की स्थिति बताओ, एक प्रश्न तो ये है। और एक प्रश्न आपका ये है कि इस ग्लोब में अपने राजस्थान की स्थिति बताओ, एक प्रश्न ये है। एक प्रश्न आपका ये भी आ सकता है कि अपने भारत में राजस्थान कौन सी दिशा में है। मूल रूप से प्रश्न आपके तीन ये है जी। बात समझ में आई कि नहीं आई? दोबारा देखो, आपसे पूछेगा ग्लोब में भारत कहां, तो भाई ये ग्लोब बना हुआ है ना, और इस ग्लोब में मान लो भारत यहां बना हुआ है, ये रहा, तो आप क्या बोलेंगे? उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में भारत स्थित है, ग्लोब के उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में भारत स्थित है, ये बोलेंगे। लेकिन जब आता है ग्लोब में राजस्थान कहां, तो भाई राजस्थान भारत में ही तो है, जिस दिशा में भारत है उसी दिशा में राजस्थान आएगा, तो बोल देंगे राजस्थान भी अपने ग्लोब के उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में है। लेकिन जिस दिन कंडीशन चेंज होगी, पर्सन क्या पूछेगा कि बता दो अपने भारत में राजस्थान कहां। जब भारत में राजस्थान पूछा तो भाई पहले आप भारत बना लो, ये बना दिया भारत, और भारत में लगभग राजस्थान अपना कहां है, ये रहा। अब देखो भारत में राजस्थान की दिशा कौन सी आएगी, उत्तरी पश्चिमी दिशा आएगी। जब आपसे यह पूछा कि राजस्थान भारत की कौन सी दिशा में है, तो तो उत्तरी पश्चिमी दिशा आएगी। और जब राजस्थान ग्लोब पे पूछा तो उत्तरी पूर्वी गोलार्ध आएगा। जब भारत ग्लोब में पूछा तो उत्तरी पूर्वी गोलार्ध आएगा। इतनी बात समझ में आई कि नहीं, पहले ये बताओ। यहां तक किसी कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब उसके बाद देखो आगे फिर अब क्या करना है, इसी ग्लोब से पहले एक छोटी सी बात यह होती है कि उष्ण कटिबंध है, शीत कटिबंध है, शीतोष्ण कटिबंध है, उपोष्ण कटिबंध, ये शब्द है हमारे, ये शब्द है। और ये जो कटिबंध है, सबसे बड़ी समस्या ये है कि हमारी ये समझ में नहीं आती। और एक चीज ध्यान रखना, अगर आपको मिट्टी का अध्ययन करना है, अगर आपको फसलों का अध्ययन करना है, अगर आपको जलवायु पढ़नी है, अगर आपको खनिज पढ़ने हैं, मतलब आपकी भूगोल का कोई भी अगर आपको टॉपिक पढ़ना है तो उससे पहले आपको ये शीत, शीतोष्ण, उष्ण कटिबंध आने चाहिए।
का मतलब है इस भूगोल की एक नींव और आधारशिला जो है ना, वो ये कटिबंध ही है, जो मैं अभी बताऊंगा आपको। समझ आ रही बात ये? तो सुनो, इसमें ध्यान रखना, हमारे जो कटिबंध आते हैं कुल छह कटिबंध आते हैं, और छह कटिबंध के अंदर जो पहला कटिबंध आएगा ना, इसका नाम आपको बोलना है उष्ण कटिबंध बोलना है, ये ध्यान रखना। पहला कटिबंध तो ये है जी, ठीक है। दूसरा जो कटिबंध आएगा इसका नाम लोगे आप शीत कटिबंध। इसके बाद जो तीसरा कटिबंध आएगा इसका नाम आपको बोलना है जी शीतोष्ण कटिबंध। शीतोष्ण कटिबंध, ये ध्यान रखना भाई, क्या बोलेंगे? शीतोष्ण कटिबंध, ध्यान रखना शीतोष्ण है ये। उसके बाद जो चौथा आएगा इसका नाम है भाई सम शीतोष्ण कटिबंध। हालांकि ये नाम आपने बहुत बार सुने होंगे, है ना, पर समझ में ही नहीं आए, आज ये समझ में आएंगे। अब देखो उसके बाद जो अगला नाम है इसका नाम है जी उपोष्ण कटिबंध। क्या नाम है बोलो? उपोष्ण। अब छठा जो आएगा ना, इसका एक नाम और है जी, जिसका नाम है उपशीत कटिबंध। ये ध्यान रखनी है बात। अब देखो इन्हीं छह के छह कटिबंध को अपने बड़ी सरल भाषा में सीखेंगे। देखना, सबसे पहले आपको एक ग्लोब बनाना होगा, समझ रही बात ये? और इस ग्लोब में हम एक रेखा खींचते हैं और ये रेखा जो है वो जीरो डिग्री पे है, ध्यान होगा आपको। जो जीरो डिग्री पर रेखा खींची है इसी रेखा का नाम है भूमध्य रेखा, क्योंकि भूमि के बीच जो खींची गई रेखा है उसको ही भूमध्य रेखा बोलते हैं। जो भूमि के बीच खींची गई रेखा है उसको हम क्या बोलेंगे? भूमध्य रेखा बोलेंगे। बात समझ में आई कि नहीं आई? उसके अलावा एक रेखा हमारे को यहां माननी है, एक रेखा यहां माननी है, एक रेखा यहां माननी है और एक रेखा वहां माननी है। ठीक है भाई, ये जीरो डिग्री है तो ये रेखा आपकी साढ़े तेईस डिग्री है, और ये जो रेखा है ये भी साढ़े तेईस डिग्री है, और यहां पे जो रेखा आएगी वो साढ़े छियासठ डिग्री है भाई, और यहां पे जो रेखा आएगी वो भी साढ़े छियासठ डिग्री। लेकिन एक बात ध्यान रखना भाई, यहां पे जो पॉइंट आ रहा है ना, इसका नाम है, ये जो पॉइंट है इसका नाम है भाई अब देखो ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को कहा जाता है यहां पे उत्तरी ध्रुव। क्या कहा जाता है? उत्तरी ध्रुव। और ये जो पॉइंट इसको कहा जाता है दक्षिण ध्रुव। एक चीज ध्यान रखना, इसको उत्तरी और दक्षिण ध्रुव क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो उत्तरी गोलार्ध में है वो उत्तरी ध्रुव, और जो दक्षिणी गोलार्ध में है वो दक्षिणी ध्रुव। जो इस पृथ्वी का उत्तरी पॉइंट है उसको ध्रुव कहा गया, और वो उत्तरी ध्रुव है, उत्तरी गोलार्ध में है, दक्षिणी गोलार्ध में है वो दक्षिणी ध्रुव है। तो उत्तरी ध्रुव तो उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिणी ध्रुव दक्षिणी गोलार्ध में है। अब यहां देखना, सबसे पहले हम इस उष्ण कटिबंध को समझेंगे, और उष्ण कटिबंध को समझने से पहले यहां पर आपको अपना सूर्य मानना होगा। समझ रही बात ये? अब इस सूर्य की किरणें कौन सी रेखा के सामने चमक रही है बताओ? भूमध्य रेखा के। इस सूर्य की बिल्कुल सीधी किरणें इस भूमध्य रेखा पर पड़ने के कारण ही इसे आप सबसे गर्म रेखा, तापीय रेखा कहोगे। बात समझ में आ रही है क्या? ये ध्यान रखना भाई, इस सूर्य की सबसे सीधी किरणें इस भूमध्य रेखा पर पड़ रही है, इसलिए इस रेखा को सबसे गर्म रेखा, उष्ण रेखा, तापीय रेखा कहेंगे। लेकिन एक चीज और ध्यान रखना, अभी मैं लाइन बोल रहा हूं, आप इस लाइन को सुनना, आपको गलत लगे तो आप बताना, पहले सुनो। इस सूर्य का प्रकाश इस साढ़े तेईस रेखा से लेकर के भूमध्य रेखा तक जितना आ रहा है, या हम इसे नाम से लेकर बोलें तो भाई आप इस रेखा का नाम दोगे कर्क रेखा। क्या नाम दोगे? कर्क रेखा। ऐसे ही इस रेखा का नाम दे दो, आप क्या दोगे? मकर रेखा। तो सुनो, इस कर्क रेखा से लेकर भूमध्य रेखा तक सूर्य की जितनी गर्मी, सूर्य का जितना तापमान आ रहा है, क्या उतना ही तापमान, उतनी ही गर्मी बोलो इस भूमध्य रेखा से मकर रेखा पे आएगी कि नहीं आएगी? दोबारा देखो, इस सूर्य की जितनी तेज गर्मी, जितनी तेज किरणें, जितना ज्यादा तापमान इस भूमध्य रेखा से उत्तरी गोलार्ध के अंदर कर्क रेखा पर आएगा, उतना ही तापमान बोलो दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा तक आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। आएगा तो क्यों आएगा? अगर तापमान नहीं आएगा तो क्यों नहीं आएगा? तो सुनो भाई, ये तापमान दो रेखाओं के बीच में एक जैसा आने का कारण क्या है कि भूमध्य रेखा से जितनी दूरी पे कर्क रेखा है उतनी दूरी पे मकर रेखा है। मतलब है भूमध्य रेखा से जो ये कर्क रेखा और मकर रेखा दोनों एक जितनी दूरी पे है, इसलिए तापमान भी दोनों के बीच में एक जैसा आएगा। लेकिन सर्वाधिक तापमान आएगा जो वो इस कर्क रेखा से लेकर मकर रेखा के बीच आएगा।
और सर्वाधिक तापमान इस कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच में आने के कारण ही इतने क्षेत्र को कहा गया है। क्या कहा गया है? उष्ण कटिबंध कहा गया है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? बोलो भाई। ध्यान रखना, उष्ण कटिबंध। जब भी आपसे पूछे कि उष्ण कटिबंध क्या है तो भाई कर्क रेखा से लेकर मकर रेखा के बीच के क्षेत्र को उष्ण कटिबंध कहते हैं। पर आपके मन में एक प्रश्न जरूर आया है कि सर ये कटिबंध क्या होता है? उष्ण का मतलब तो समझ में आ गया कि उष्ण गर्मी को कहते हैं, पर कटिबंध किसे कहते हैं? तो भाई कटिबंध का अर्थ समझो। देखो एक बार मैं यहां कटिबंध का अर्थ अपनी भौगोलिक भाषा में लिख रहा हूं, और वो है भी कोई भी कोई भी दो अक्षांशों के बीच का जो क्षेत्र होता है ना, वो क्या होता है? कटिबंध। अब फिर एक बात और है, सर ये अक्षांश क्या है? अगर आपको अक्षांश समझ में आएंगे तो कटिबंध समझ में आएगा, कटिबंध समझ में आएंगे तो आप ये जलवायु समझ पाओगे, गर्मी सर्दी, कहां उष्ण कहां शीतोष्ण, ये तभी समझ पाओगे। इससे पहले प्रश्न आपका आया कि सर ये अक्षांश बताओ क्या है, तो सुन लो भाई, एक बार मैंने यहां मान लो ग्लोब बना दिया, ये रहा भाई, ठीक है, और इस ग्लोब पर आपने देखा होगा कुछ ऐसी रेखाएं खींची होती है, ग्लोब पर ऐसी रेखाएं देखी होगी, इन रेखाओं को बोलते हैं अक्षांश। ये ध्यान रखना जी। इस ग्लोब पर जो ये आड़ी रेखा दिखाई दे रही है ये अक्षांश है, लेकिन इस ग्लोब पर ऐसे खड़ी रेखा भी होती है। खड़ी रेखा कैसी? इस ग्लोब पर आपने ऐसी रेखाएं देखी होगी भाई, ऐसी रेखा, जो ये खड़ी रेखा है ना, इनको आप बोलते हो देशांतर बोलते हो, ध्यान रखना। लेकिन एक बात फिर सुनो, सबसे पहला प्रश्न था अक्षांश क्या है। चलो इतना पता लगा कि अक्षांश तो ये अपने ग्लोब पर जो आड़ी रेखा खींची जा रही है ना, उसको अक्षांश बोल दिया। पर अक्षांश का काम क्या है, अक्षांश कार्य क्या बताएगा? तो सुनो, एक बार यहां पे मैं आपको अक्षांश का कार्य बताता हूं और उसके साथ में अपने देशांतर का भी कार्य बता देता हूं मैं आपको क्या है। देखो अक्षांश का कार्य है भाई, अक्षांश का कार्य है कि एक तो ताप का निर्धारण करना, ताप का निर्धारण करना, उसके अलावा एक जलवायु का निर्धारण करना। देखो, अक्षांश का काम है ताप का निर्धारण करना या जलवायु का निर्धारण करना, लेकिन जो देशांतर का काम है वो है भाई समय का निर्धारण करना। यह भी बताऊंगा मैं आपको जब समय कैसे निकालना होता है। हर बार अपने बोलते हैं कि राजस्थान के पूर्व में सबसे पहले सूर्योदय होता है और राजस्थान के पश्चिम में सबसे बाद में सूर्योदय होता है। चलो ये बात तो हमें पता है, पर पूर्व से पश्चिम तक सूर्य की किरणों को पहुंचने में जो लगा टाइम कितना, वह आप इस देशांतरों से ज्ञात कर पाओगे। बात समझ आ रही है क्या? ये ध्यान रखना जी। उसके अलावा देखो, अब एक बात और है कि हमारी इस पृथ्वी पर टोटल अक्षांशों की संख्या कितनी मानी गई है, तो हम बोल लेते हैं शायद 180 अक्षांश है, लेकिन ध्यान रखना इस पृथ्वी पर जो टोटल अक्षांशों की संख्या 180 नहीं है। कैसे नहीं है वो सुन लो। जैसे मान लो आपने यहां ग्लोब बनाया और यहां पे आपने एक रेखा खींची जीरो डिग्री, अक्षांश ही तो है ये। यहां आपको गोल दिखाई दे रही है और इस पृथ्वी को जब आप पढ़ोगे तो इसको पीछे से काट कर आप सीधा कर लोगे तो भाई ये रेखाएं सीधी दिखाई देगी आपको। समझ आ रही बात ये? लेकिन ग्लोब पे तो आपको रेखाएं गोली दिखेगी ये, समझ रही बात ये? तो यहां सीधी दिखने का कारण ये है कि आप ग्लोब को पीछे से काट कर बिल्कुल सीधा रख लिया है और अब आप उसका अध्ययन कर रहे हो तो आपको ये रेखाएं बिल्कुल सीधी दिखाई देंगी। तो ये जीरो डिग्री है, ऐसे यहां पर एक डिग्री, दो डिग्री ऐसे गिनते जाओगे तो इस उत्तरी ध्रुव तक टोटल रेखाएं आएगी नब्बे, नब्बे डिग्री नब्बे रेखा, नब्बे डिग्री नब्बे रेखा, एक डिग्री एक रेखा, पांच डिग्री पांच रेखा, साठ डिग्री साठ रेखा, अस्सी डिग्री अस्सी रेखाएं हो जाएगी। लेकिन टोटल आपके इस उत्तरी गोलार्ध में आपको नब्बे रेखाएं दिखाई दे रही है, ओनली फॉर उत्तरी उत्तरी गोलार्ध में। ऐसे ही अगर आप दक्षिणी गोलार्ध में इस पॉइंट तक देखोगे ना तो आपको यहां भी रेखा कितनी दिखाई देगी, नब्बे रेखा। लेकिन नब्बे तो आपने प्लस में ये कर ली, नब्बे ये कर ली, इस भूमध्य रेखा को अलग क्यों छोड़ रहे हो? इसको भी तो गिनना होगा। जब हम इस रेखा को गिनेंगे तो अपने टोटल अक्षांशों की संख्या एक सौ इक्यासी हो जाएगी भाई, ध्यान रखना एक सौ इक्यासी अक्षांश हो जाएंगे। उत्तरी गोलार्ध में नब्बे अक्षांश, दक्षिणी गोलार्ध में नब्बे अक्षांश और एक भूमध्य रेखा, ये भी तो एक अक्षांश है। टोटल आपसे पूछा कितने अक्षांश बताओगे आप?
एक सौ इक्यासी अक्षांश। याद रह जाएगी बात ये। लेकिन यहीं पर एक समस्या और है भी, कई बार बुकों में दिया होता है कि सर एक सौ उन्यासी देखा होगा आपने, तो एक सौ उन्यासी जो दिया हुआ वो क्या चीज है? तो भाई एक सौ उन्यासी जो है ना वो है हमारे अक्षांशीय वृत्त है, ध्यान रखना। जो एक सौ उन्यासी है वो अक्षांशीय वृत्त है, और एक सौ उन्यासी जो अक्षांशीय वृत्त है वो सर कैसे बताए? तो भाई इसका भी आपको अध्ययन करना होगा। देखो
जो लाइन जिस पे टच कर जाएगी ना वो कट जाएगी, जो टच करेगी ना लाइन वो ही कटेगी।
चलो कोई बात नहीं,
हाँ, जो मिटाना है ना उसको टच कर दो बस। बस हाँ।
अब देखो अभी बात हुई थी अपनी एक सौ उन्यासी वृत्त, अब उसमें सुनना कि वो एक सौ उन्यासी जो वृत्त बन रहे हैं वो कैसे। अब कहा कि सर अक्षांश पूछा तो हमने एक सौ इक्यासी बता दिया, और जब अक्षांश वृत्त पूछा तो हमें एक सौ इक्यासी क्यों नहीं बता सकते? देखो ये ग्लोब है भी, ये ग्लोब है, ठीक है। अब इस ग्लोब में क्या करना है आपको, जैसे ये भूमध्य रेखा है, अब भूमध्य रेखा तो गोले के चारों ओर है कि नहीं है बताओ? भूमध्य रेखा तो गोले के चारों ओर है, तो भूमध्य रेखा पर तो जो पृथ्वी है सबसे चौड़ी है कि नहीं है बोलो? सबसे ज्यादा चौड़ाई तो इस भूमध्य रेखा पर ही होगी। अगर आप उत्तरी ध्रुव की ओर जाओगे तो इसकी चौड़ाई कम होती जाएगी, दक्षिणी ध्रुव की ओर चलते जाओगे तो भी इसकी चौड़ाई कम होती जाएगी, मतलब आकार छोटा होता जाएगा। लेकिन आकार बड़ा होता कब जाएगा? जब उत्तरी ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर जाओगे, और जब इस दक्षिणी ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर आओगे तब इसका आकार पृथ्वी का बड़ा होता दिखाई देगा। तो भाई सबसे बड़ा जो वृत्त बनेगा वो इस भूमध्य रेखा पे बनेगा, और वो भी अक्षांशीय वृत्त बनेगा, क्योंकि गोले के चारों ओर एक रेखा खींची गई, अक्षांश है वो जीरो डिग्री, लेकिन वृत्त भी तो है वो गोलाकार है, तो सबसे बड़ा जो वृत्त बना वो तो जीरो डिग्री बना। लेकिन अब ऐसे उत्तर में चलते जाओगे तो गोले तो बनते जाएँगे ना, ऐसे चारों ओर गोले तो बनते जाओगे, लेकिन यहां पे जो एक पॉइंट आता है उत्तरी ध्रुव, और यहां पे पॉइंट आता है दक्षिणी ध्रुव, भाई इस दक्षिणी ध्रुव पे वृत्त बनता ही नहीं है इसके चारों ओर, ये तो पॉइंट है।
पॉइंट के चारों वृत्त कैसे बनेगा बताओ? भी मैंने यहां पर ये पॉइंट बना दिया, अब आप इसको वृत्त कैसे बोल दोगे बताओ? नहीं कह सकते, पॉइंट तो बोल सकते हो पर वृत्त नहीं बोल सकते। वृत्त तब बोलते जब इस पॉइंट के चारों रेखा खींची जाती, समझ रही बात ये? तो ये उत्तरी जो पॉइंट है, दक्षिणी पॉइंट है, जो उत्तरी पॉइंट है, जो दक्षिणी पॉइंट है, उत्तरी पॉइंट जो दक्षिणी पॉइंट है, यहां पे वृत्त कभी नहीं बनता और ना ही वृत्त इसे गिना जाएगा, वृत्त नहीं गिना जाएगा। तो भाई इस दो पॉइंटों को टोटल एक सौ इक्यासी में से आप कम करोगे कितने आएंगे? एक सौ उन्यासी आएंगे। जब आपसे पूछे कि पूरे ग्लोब पर, भूगोल पर, विश्व में अक्षांश या वृत्तों की संख्या बता दो तो एक सौ उन्यासी आएगी। एक कंडीशन और पूछते हैं, बताओ अक्षांशीय वृत्त छोटे होते जाते हैं कब? भूमध्य रेखा से अगर उत्तरी ध्रुव की ओर जाओगे तब, या भूमध्य रेखा से दक्षिणी ध्रुव की ओर जाओगे तब। अगर आपको अक्षांशीय वृत्त बड़े होते देखना है तो फिर दक्षिणी ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर आओ और उत्तरी ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर आओ। बात समझ में आई कि नहीं आई? अक्षांशीय वृत्त वाली बात समझ में आ गई ना आपको? ठीक है। अब देखो एक बात और थी कि ये अक्षांश जो है, ये अक्षांश हम जो कटिबंध पढ़ रहे हैं, ये अक्षांश के बारे में कटिबंध कैसे पढ़ रहे हैं, पहले यही बात अपने को क्लियर करनी है। देखो देखो भाई, अब दोबारा अब क्या करना है, जैसे अभी ग्लोब की बात की थी हमने, ये ग्लोब है, है ना, और यहां पे ये जीरो डिग्री रेखा है। कौन सी रेखा है? जीरो डिग्री रेखा है। ये कर्क रेखा मान लो, मकर रेखा, जो मर्जी रेखा मान लो, आप जो भी नाम दो वो रेखा है। भी जीरो से ऊपर नब्बे है, कोई एक मर्जी मान लो, जीरो से नीचे भी तो नब्बे रेखा ही है। तो ये रेखाएं जो है सारी, उसको तो आपने कह दिया अक्षांश है जी, ये तो सारी रेखाओं को अक्षांश बोल रही हो। रेखाएं कौन सी? जो सिर्फ आडी रेखा है ग्लोब पर वो। पर ये कटिबंध क्या है जी? तो ध्यान रखना, यहां पे लाइन की लिखी, कोई भी दो अक्षांशों के बीच का क्षेत्र क्या है? तो कोई भी दो अक्षांश मान लो, चाहे तो पांच से लेकर जीरो के बीच का क्षेत्र मान लो तो भी कटिबंध होता है, दो से दो का बीच का क्षेत्र भी कटिबंध होता है, जीरो से एक के बीच का क्षेत्र भी कटिबंध होता है, पूरे नब्बे से लेकर नब्बे के बीच का क्षेत्र भी कटिबंध होता है। कहने का मतलब यह है कि आप पूरे ग्लोब पर एक सौ इक्यासी अक्षांशों में से कोई भी दो अक्षांशों के बीच के क्षेत्र को देखोगे तो उसको कटिबंध कहा जाएगा।
बात समझ में आई कि नहीं बोलो? कोई भी दो अक्षांश, लेकिन जब बारी आ गई कि सर उष्ण कटिबंध क्या होता है, तो यहाँ पे कोई भी दो अक्षांश नहीं आएँगे, यहाँ पे फिक्स अक्षांश आएँगे। क्यों? क्योंकि कोई भी दो अक्षांश के बीच में गर्मी एक जैसी पड़ रही है क्या? नहीं पड़ रही भाई। गर्मी तो सिर्फ कर्क रेखा से लेकर मकर रेखा तक एक जैसी पड़ रही है, इसलिए यहाँ गर्मी एक जैसी पड़ने कारण आपने उष्ण कह दिया और दो अक्षांशों के बीच का क्षेत्र आपने कटिबंध कह दिया है, इसलिए इतने क्षेत्र को आप उष्ण कटिबंध कहेंगे। बात समझे कि नहीं समझे बोलो भाई? यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं होगी आपको? आगे देखो, अब आपको उष्ण कटिबंध समझ में तो आ गया, अब हमें बात करनी है शीत कटिबंध की। अब एक चीज सुनना कि शीत कटिबंध क्या है, तो सूर्य के जहां सबसे ज्यादा गर्मी आ रही थी, जब आपने उसको उष्ण कटिबंध कह दिया तो ये सभी तो पॉइंट होगा जहां पर सूर्य किरणें नहीं जा रही। अब सूर्य किरण नहीं जा रही, तापमान नहीं जा।
बंदे बिल्डिंग देने हैं तुझे पाँच सात बंदे और जाओ इकट्ठे करके। सर्विस करा दो। फिर ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਡਿੰਗ बढ़िया सोहनी दे दांगे। ले आओ ओ बस पंद्रह बीस के बीच में फिर देखो थानू होली दे दियां पूरा बढ़िया दे दियां तैयार करके नीचे बैठना
नहीं रिकॉर्डिंग शुरू है।
ज्ञान गढ़ना भाटी सर की मेहरबानी ज्ञान गढ़ खड़े हो ध्यान।
हाँ
चलो ध्यान दो भी आगे। <clears throat> तो बात कहाँ थी अपनी? इस कटिबंध पे थी। देखो अब आप जब पृथ्वी को ऐसे घुमाना शुरू कर दिया, अगर ऐसा घुमाना शुरू कर दिया तो चांस हो सकता है कि गर्मी यहां हो या गर्मी यहां हो, फिर यहां पर ठंड होगी, लेकिन ऐसे पृथ्वी घूमती नहीं है। अगर ये चीज सोच के देखो, अगर पृथ्वी सूर्य के चारों ओर जो चक्कर लगा रही है तो चक्कर लगाने का एक नियत इसका टाइम है, समय है। अगर उस समय के अलावा अगर पृथ्वी चक्कर लगाए इसके चारों ओर या कभी कम चक्कर लगाए इसके चारों ओर, तो भाई इस पृथ्वी ग्रह को भी प्लूटो ग्रह की तरह हमारे सौरमंडल के अंदर से बाहर निकाल दिया जाता, क्योंकि इसकी एक रेगुलरिटी है। ये एक नियमानुसार पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है, तब हमने इसको हमारे इस सौरमंडल के अंदर इसको रख रखा है। समझ रही बात? ये ये ग्रह है हमारा सौरमंडल का एक पृथ्वी। तो सुनो, अब ध्यान दो, यहां पर बहुत ज्यादा गर्मी इसलिए उष्ण कटिबंध कहा, और यहां पे भयंकर सर्दी इसलिए इसको क्या कहा बोलो? शीत कटिबंध। ये बात दो समझ में आई कि नहीं पहले बोलो भी। एक तो उष्ण कटिबंध बताया और एक शीत कटिबंध बताया। अब जो हमें बात करनी है वो किसकी बात करनी है? शीतोष्ण कटिबंध की। देखो इस शीतोष्ण कटिबंध को भी हम समझेंगे। देखो,
है सर, जो आपने वो शीत कटिबंध बताया आपने, वो सर फिर क्वेश्चन किस टाइप में पूछेगा वो?
हाँ जी, हम्म, हाँ देखो, आपसे जब पूछे शीत कटिबंध क्षेत्र किसको कहते हैं, कहां कहते हैं, तो भाई इस साढ़े छियासठ डिग्री से लेकर सारी पृथ्वी गई, चलो अब देखो, ये रेखा थी एक यहां पे, एक रेखा ये रही। अब देखो कि अगर मान लो साढ़े छियासठ डिग्री रेखा से लेकर इस नब्बे डिग्री के क्षेत्र को क्या कहेंगे, तो फिर इसे शीत कटिबंध कहेंगे। पूछ रहे शीत कटिबंध क्षेत्र पृथ्वी पर कौन सा है, तो भाई साढ़े छियासठ लेकर नब्बे डिग्री क्षेत्र, चाहे तो बोल दो उत्तरी ध्रुव, चाहे तो बोल दो उत्तरी ध्रुव, पर उत्तरी ध्रुव में तो आप नब्बे डिग्री पॉइंट पॉइंट की बात कर रहे हो। जब क्षेत्र की बात आए तो साढ़े छियासठ लेकर नब्बे डिग्री का क्षेत्र ये होगा। सेम जलवायु यहां बनेगी तो सेम जलवायु यहां भी बनेगी। ये भी आपका शीत कटिबंध है और ये भी आपका क्या है, शीत कटिबंध है। तो उष्ण और शीत तो आपके क्लियर हुए। शीतोष्ण देखो, शीतोष्ण क्या है, इसका संधि विच्छेद करो, शीत प्लस उष्ण। शीत का मतलब सर्दी, उष्ण का मतलब गर्मी। जितनी तेज सर्दी उतनी तेज गर्मी, जितनी तेज गर्मी उतनी तेज सर्दी। कहने का मतलब यह हुआ कि जितनी सर्दी आए उतनी गर्मी आए, ऐसे क्षेत्र को शीतोष्ण बोलेंगे। ऐसा कभी नहीं होगा सर्दी थोड़ी आए गर्मी ज्यादा आए उसको शीतोष्ण कहेंगे, कभी नहीं कहेंगे। जैसे एक गिलास है, आधा गिलास तो वो जो आप समझ रहे हो, और आधा गिलास वो क्या, पानी, तो जाके अपना एक मात्रा बनेगी इसकी। सोच लो अगर पूरा गिलास एक भर लिया तो भाई साहब टांगे अपने आप उठने लग जाएगी, सही बात है। तो भाई उसकी भी एक मात्रा होती है। अगर आप अकेला पानी का गिलास पियो तो फिर खर्चा लगाने का फायदा क्या था। इसलिए ध्यान रखना, जो आपका ये गिलास है उसमें आधा गिलास तो उस सर्दी का और आधा गिलास उस गर्मी का, जितनी मात्रा में वो उतनी मात्रा में वो। कहने का मतलब है ये शीतोष्ण वही है, अगर यहाँ पे पांच डिग्री मात्रा में सर्दी आई है तो पांच डिग्री मात्रा में गर्मी आनी चाहिए, बराबर मात्रा में सर्दी आए बराबर मात्रा में गर्मी आए, ऐसी कंडीशन में आप बोलोगे कभी भी ऐसा नहीं होगा सर्दी कम आए और गर्मी ज्यादा आए, ये ध्यान रखना जी। बात समझ में आ रही होगी आपको ये। अब देखो क्या है कि शीतोष्ण इस भूगोल पर ग्लोब पर कहां बनेगा जी, तो एक बात सुनो, यहां पे तो भयंकर गर्मी पड़ रही थी, यहां पे भयंकर सर्दी पड़ रही थी। भयंकर गर्मी की तो उष्णकटिबंध बात कर ली हमने, भयंकर सर्दी की शीत कटिबंध बात कर ली हमने, हमें बात करनी है शीतोष्ण की। तो शीतोष्ण कहां होगा? देखो जितनी यहां पे गर्मी है उतनी गर्मी कभी भी यहां तक नहीं आएगी, उससे गर्मी थोड़ी कम ही आएगी। लेकिन जितनी तेज यहां से यहां तक गर्मी आएगी उतनी तेज यहां से यहां तक सर्दी आएगी। कहने का मतलब ना तो इतनी यहां पे सर्दी आएगी, ना इतनी यहां पे गर्मी आएगी। इस गर्मी की जितनी की मात्रा ऊपर जा सकती है उतनी की मात्रा ऊपर सर्दी से यहां आ सकती है। और यहां आप एक रेखा मान सकते हो। सर ये रेखा कौन सी मानोगे? ये साढ़े पैंतालीस डिग्री मान सकते हो आप। मेरा कहने का मतलब ये है कि साढ़े पैंतालीस से लेकर कर्क रेखा तक जितनी गर्मी आ रही है ना, इतनी इस साढ़े छियासठ से लेकर साढ़े पैंतालीस तक सर्दी भी आ रही है। जितनी तेज यहां पे गर्मी आई उतनी तेज यहां पे सर्दी आई, और गर्मी और सर्दी एक जैसी मात्रा में यहां आई, इसलिए इस पूरे क्षेत्र को आपने कहा शीतोष्ण कटिबंध। बात समझ में आई कि नहीं आई?
जी मैं किरणों प्रभाव कौन पड़ेगा?
भी एक तो देखो सूर्य जब आगे पीछे जाएगा तो वो तो प्रभाव पड़ेगा, लेकिन उससे जलवायु चेंज होगी, हाँ प्रभाव पड़ता है, लेकिन बहुत तिरछी किरण होगी तो गर्मी कम जाएगी, बहुत सीधी किरण आएगी तो गर्मी ज्यादा आएगी।
आगे टेढ़ी तिरछी
जितनी किरणें तिरछी होती जाएगी गर्मी कम होती जाएगी, गर्मी कम होती जाएगी तो सर्दी बढ़ती जाएगी। एक तो आप चूल्हा यहां जला रखा आपने, उसके सामने खड़े हो जाओ, जनवरी का महीना है, उसके सामने खड़े होगे तो आपको पाला सर्दी लगेगी नहीं।
नहीं सर जी वो जो किरणें हैं तो मतलब तिरछी किरण ज़्यादा प्रभाव किसी पड़ा है फिर किरणों को बताओ।
हम्म, तो वो वही बात है, इस ग्लोब में आप चलते जाओ एक बार पॉइंट टू पॉइंट, इतना एडवांस नहीं चलना अपने को, एक बार पॉइंट टू पॉइंट चलते जाओ कि किरणों का प्रभाव कौन सी रेखा पे कितना पड़ेगा और कैसे पड़ेगा, ठीक है ना। अब देखो अभी तो मैं कटिबंधी बता रहा हूं आपको, अपने किरणों पराबैंगनी किरणें कैसे आ रही है, टॉपिक ही अलग हो जाएगा, ये वायुमंडल का टॉपिक हो जाएगा और अपने जीरो से पढ़ रही हैं इसको। देखो अब यहां जो इतना क्षेत्र आया है ये तो कौन सा आया है, शीतोष्ण कटिबंध आया है ना। अब शीतोष्ण कटिबंध आपने ये पढ़ लिया, उसके बाद एक नाम और आएगा समशीतोष्ण। तीन नाम आपने पढ़े हैं, चौथा नाम और पढ़ो, चौथे नाम का संधि विच्छेद कर दो, सम प्लस शीत प्लस उष्ण। सम का मतलब समान रूप से, शीत का मतलब सर्दी, उष्ण का मतलब गर्मी। जितने की सर्दी उतनी की गर्मी। अभी क्या पढ़ के गए थे अपने शीतोष्ण में क्या पढ़ा था हमने? शीतोष्ण में ये तो बराबर सर्दी आ रही बराबर गर्मी आ रही है, तो यहां पे क्या बराबर सर्दी बराबर गर्मी। कहने का मतलब है इस शीतोष्ण शब्द का दूसरा नाम समशीतोष्ण है, ये बात है जी।
शीतोष्ण का दूसरा नाम समशीतोष्ण है, ये ध्यान रखना आप। बात बात समझ में नहीं आई क्या?
आगे सर।
बोलो भाई।
Yes sir.
अब देखो उसके बाद में एक है जी उपोष्ण कटिबंध। उपोष्ण कटिबंध क्या है? संधि विच्छेद करो इसका भी। देखो उप प्लस उष्ण, उप का मतलब क्या होता है? थोड़ा, कम, न्यून, निकट, पास में, नजदीक, सारे सिख होता है। उप कम थोड़ा, उप का मतलब थोड़ा और उष्ण का मतलब क्या होता है? गर्मी। जहां पे गर्मी थोड़ी होगी उसको उपोष्ण बोलोगे, बात नहीं आई? और जहां पे थोड़ी सर्दी होगी उसको उपशीत बोलोगे। भयंकर सर्दी यहां पड़ रही है, इसको उपशीत कैसे बोल देंगे? इसको शीत कटिबंध कहोगे। यहां पे भयंकर गर्मी पड़ रही है, इसको तो आप उष्ण कटिबंध कहोगे। लेकिन यहां पे मैंने एक बात बताई कि इसके बजाय यहां पे गर्मी कम आती है, इसके बजाय यहां पर सर्दी कम आती है। भी कहने का मतलब ये हो गया साढ़े पैंतालीस से लेकर इस साढ़े तेईस तक के क्षेत्र को तो बोलेंगे आप उपोष्ण, और साढ़े पैंतालीस से लेकर इस साढ़े छियासठ के बीच के क्षेत्र को बोलोगे आप उपशीत। मेन बात क्या है सर? मेन बात यह है जो शीतोष्ण शब्द है ना, इसके दो भाग है, एक तो उपोष्ण और एक उपशीत है जी। मेन बात यह है। बात समझ में नहीं आई क्या?
आगे सर।
उपोष्ण क्या है और उपशीत क्या है, यह बात आपको समझ में आई कि नहीं आई?
आगे सर।
बोलो, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है?
आगे सर।
ठीक है। देखो एक बार वापिस, एक बार इसको बड़ी सरल भाषा के अंदर दोबारा बता देता हूं मैं आपको। ये ग्लोब है और ये भूमध्य रेखा है, ये कर्क रेखा है और ये मकर रेखा है, ये उत्तरी ध्रुव है, ये दक्षिणी ध्रुव है। यहाँ पे एक रेखा और मान लो, यहाँ पे एक रेखा और मान लो, ठीक है। अब मैं वो जो कटिबंध कहाँ काम आ रही हैं वो चीज बता रहा हूं मैं आपको। देखो यहां से लेकर यहां तक आपने इसको क्या कहा था? उष्ण कटिबंध ही तो कहा था ना, बात तो याद आ रही होगी आपको। और इससे लेकर इसको आपने क्या कहा था? शीतोष्ण कटिबंध कहा था ना, कहा था। और यहां से लेकर यहां तक इसको क्या कहा था आपने? शीत कटिबंध कहा था कि नहीं कहा? बोलो।
बात समझ रहे हो? लेकिन अगर मैं यहां रेखा एक और मानूं तो भाई इसको आपने क्या कहा था? ये जो क्षेत्र है इसको तो आपने कहा था उपोष्ण और इसको आपने कहा था उपशीत, यही कहा था। ये जीरो डिग्री थी, ये साढ़े तेईस डिग्री थी, ये भी साढ़े तेईस डिग्री है। इसका नाम क्या है रेखा का? इसका नाम है कर्क रेखा और इसका नाम क्या है? भूमध्य रेखा। यही तो है। अब देखो, आपने एक लाइन सुनी है कि भारत के बीचों बीच कर्क रेखा गुजरती है। ये लाइन किसने सुनी है? सभी ने सुनी होगी। कर्क रेखा भारत के बीचों बीच गुजरती है। ये देखो, एक बार मैंने भारत बना दिया और भारत के बीचों बीच कर्क रेखा गुजरी है नहीं गुजरी बता दो। गुजर रही है। ये कर्क रेखा है, ये रही, और ये भारत के बीचों बीच गुजर रही है। अब एक चीज सुनो कि इतने हिस्से में भारत है वो तो उष्ण कटिबंध में आएगा, अगर इतने हिस्से में भारत है तो वो शीतोष्ण में आएगा, अगर वो इतने हिस्से में भारत है तो वो उपोष्ण में आएगा। बात समझ में नहीं आई? अब आपसे प्रश्न पूछ लिया कि भारत कुल कितने कटिबंध में आएगा? दो कटिबंध में आएगा। दो सर कौन से है? एक तो पूरा उष्ण आ जाएगा और एक आपका शीतोष्ण आ जाएगा। आप उपोष्ण बोलोगे तो ये तो शीतोष्ण का प्रकार है, लेकिन शीतोष्ण की बजाय अच्छा उत्तर देना है तो उपोष्ण दो, यही तो बात है। भी शीतोष्ण की बजाय अच्छा उत्तर देना है तो उपोष्ण दे दो। लेकिन क्या हम शीतोष्ण नहीं कह सकते? तो कह सकते हैं। क्या हम उपोष्ण नहीं कह सकते? कह सकते हैं। लेकिन वास्तविक पोषण सुनो, यह जो दक्षिणी भारत है यह किस कटिबंध में आ रहा है? यहां पे तमिलनाडु राज्य कौन से कटिबंध में आएगा? आंध्र प्रदेश राज्य कौन से कटिबंध में आएगा? गुजरात कौन से कटिबंध में आएगा? तो दोनों में आएगा जी, क्योंकि कर्क रेखा उससे गुजरती है। जब राजस्थान से गुजरती है तो गुजरात से भी गुजरती है। लेकिन यहां पे जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश है, किस कटिबंध में आएगा? या तो शीतोष्ण बोलेंगे या फिर उपोष्ण बोलेंगे। उपोष्ण बोलेंगे। अगर मान लो यहां पे यूपी है तो किस कटिबंध में आएगा? बात समझ में आई कि नहीं आई? लेकिन अगर हम अपने राजस्थान के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो ये राजस्थान रहा अपना, राजस्थान से कर्क रेखा गुजरती है। जैसे मान लो अपना राजस्थान ये रहा, राजस्थान दक्षिणी हिस्से से कर्क रेखा गुजरती है। जो उत्तरी राजस्थान है इसका निन्यानवे परसेंट जो हिस्सा है ना वो तो उपोष्ण में आ रहा है राजस्थान का, और राजस्थान का जो एक प्रतिशत हिस्सा है ना वो किस में आ रहा है? उष्ण कटिबंध में आ रहा है जी। बात समझ में आई कि नहीं आई? अब आपसे पूछा कि सबसे ज्यादा राजस्थान का विस्तार किस कटिबंध में आएगा? उपोष्ण में। राजस्थान की सर जलवायु कैसी है? उपोष्ण है। क्यों है? क्योंकि ज्यादा विस्तार उपोष्ण कटिबंध में आ रहा है। अब मैं पूछूं हनुमानगढ़ जिला किस कटिबंध में आ रहा है?
आप हनुमानगढ़ जंक्शन किस कटिबंध में आ रहा है? हनुमानगढ़ टाउन किस कटिबंध में आ रहा है? संगरिया किसमें आएगा? आप जहाँ बैठे वो क्षेत्र किस कटिबंध में आएगा? आप पीर और सासरो भी ठीक भी कोई मान लो हरियाणा को है या तो या राजस्थान में है तो कोई कोई बिहार है, बिहार है तो भी लगभग ही मासी। समझ रहे हो बात? ये ध्यान रखना जी। कहने का मतलब ये है कि मूल राजस्थान का सर्वाधिक विस्तार उपोष्ण कटिबंध में आएगा और कम विस्तार उष्ण कटिबंध में आएगा। राजस्थान के ऐसे दो जिले जो दो कटिबंध में आते हैं। भाई राजस्थान के दो जिलों से कर्क रेखा गुजरती है, एक तो डूंगरपुर जिला आएगा और एक जो है आपका बांसवाड़ा जिला आएगा। तो एक चीज सुनो कि दो जिलों से कर्क रेखा गुजरती है, दो जिले दो कटिबंध में आगे कि नहीं आगे? आगे ना। तो ये दो जिले दोनों कटिबंध में आ रहे हैं, उष्ण में भी आ रहे हैं तो उपोष्ण में भी आ रहे हैं। राजस्थान का दक्षिणी हिस्सा उष्ण में आएगा, उत्तरी हिस्सा। ये बात समझे कि नहीं समझे? यहां से आपको बहुत बातें क्लियर हो गई। अब देखो हमें सूर्य की जो पूर्व में सूर्य उदय होता है, पश्चिम में सूर्य उदय होता है, सूर्य की सीधी किरणें, सूर्य की तिरछी किरणें हैं, कैसे पड़ती है और कहां पड़ती है। सबसे पहले अपने सीधी और तिरछी किरण की बात कर ले, सही नहीं है क्या? देखो देखो भी अब अब क्या करना है, मान लो अपना सूर्य यहां है, ये रही भूमध्य रेखा, तो यहां अपना सूर्य है, इस सूर्य की किरणें आ रही है, ये आ रही, ठीक है। अगर इस भूमध्य रेखा पर कोई व्यक्ति खड़ा है तो इस पे सूर्य किरण तो सीधी आएगी, बिल्कुल सीधी किरण आएगी, आएगी ना। लेकिन जैसे जैसे इस भूमध्य रेखा से आप उत्तरी ध्रुव की ओर चलते जाओगे तो सूर्य किरणें तिरछी होती आएगी कि नहीं होती आएगी? जब भूमध्य रेखा से आप उत्तरी ध्रुव की ओर चलते जाओगे तो सूर्य किरण तिरछी होती जाएगी, नहीं होती जाएगी? बोलो। सबसे तिरछी किरणें उत्तरी ध्रुव पर होगी। ऐसे ही आप दक्षिणी ध्रुव की ओर जाओ सबसे तिरछी किरण दक्षिण ध्रुव पे आएगी कि नहीं आएगी? आएगी। लेकिन अगर सीधी किरण की बात करें तो भाई सीधी किरण की उत्तरी ध्रुव से आप भूमध्य रेखा की ओर आओ, दक्षिणी ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर आओ, तो फिर किरणें क्या होगी? सीधी किरण होगी। अब मान लो अपने भारत में देख रहे हैं, तो भारत में इस पॉइंट पर और एक इस पॉइंट पर सूर्य किरणें देखनी है। तो देखो एक चीज, यहां किरण आती है मान लो और यहां आती है, तो एक चीज मैंने आपको बताई है कि इस भूमध्य रेखा जब उत्तरी ध्रुव की ओर जाओ तो किरणें तिरछी होती जाएगी, यही तो बताया। तो सबसे सीधी किरण तो यहां पे है, बिल्कुल सीधी तो किरण होती पड़ेगी नहीं भारत में, पहली बात तो ये है। सीधी किरण तो भारत में आएगी नहीं, सीधी किरण तो भूमध्य रेखा पर आएगी। उसके अलावा अगर हम इस पॉइंट से देखें या इस पॉइंट से देखें तो कुछ सीधी किरण तो आ रही है भारत में, पर कुछ सीधी किरण कहां आ रही है? ये दक्षिण भारत में आ रही है। और दक्षिण भारत में यहां पर आता है कन्याकुमारी, ठीक है। कन्याकुमारी में यहां सूर्य किरण सीधी पड़ती है, लेकिन इसकी बजाय और सीधी किरण कहीं भारत में पड़ रही है क्या? नहीं पड़ रही। इसकी बजाय तिरछी किरण तो पड़ सकती है, और तिरछी किरण कहां? जब उत्तर की ओर चलते जाओ तो किरणें क्या होती जाएगी? तिरछी। तो भारत के उत्तरी पॉइंट पर जो भी राज्य केंद्र शासित प्रदेश है वहां सूर्य किरणें सबसे तिरछी होगी, और भारत का दक्षिणी बिंदु वहां पर सूर्य किरणें सबसे सीधी होगी। बात समझ में आई कि नहीं?
Yes sir.
ऐसे ही अपने राजस्थान में देख लो, मान लो अपना राजस्थान यही है, जैसे देखो ये रहा भारत और ये अपना राजस्थान है, ये रहा। तो राजस्थान के एक तो इस कोने पे किरण पड़ेगी, एक इस किरण पे पड़ेगी। अब बताओ इसकी बजाय ये किरण तिरछी होगी कि नहीं होगी, और इसकी बजाय ये किरण सीधी होगी कि नहीं होगी?
Okay sir. Yes sir.
यहां पर राजस्थान का बांसवाड़ा जिला आता है, बांसवाड़ा जिले में सूर्य किरणें सीधी पड़ती है नहीं पड़ती, पहले तो ये बताओ। और यहां पे श्री गंगानगर जिला आता है, तो गंगानगर में बताओ सूर्य किरणें कैसी पड़ती है? तिरछी। इसलिए बोलते हैं अपने ये बात समझ में आई कि नहीं आई?
Yes sir.
कोई दिक्कत यहां तक? तो सूर्य की तिरछी और सीधी किरण तक का मैटर आपको समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
एक बार कल अपने वापस इसी टॉपिक को जीरो से दोबारा एक बार और समझाऊंगा मैं आपको। जो भी कमी रही, आपको जो चीज समझ में नहीं आई, वो एक दोबारा आपके सामने फिर सामने आ जाए, ठीक है। और पूरा टॉपिक समझाने के बाद आप अपने नोट्स हनुमानगढ़ के किसी भी कोचिंग सेंटर से ले लेना, आपको नोट्स मिल जाएंगे, मैटर वो पढ़ लेना। अगर कहोगे सर हमें तो यही मैटर चाहिए तो आपको ये भी मिल जाएगा, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है। नोट्स बनाए, मेरे हाथ के नोट्स बनाए हुए हैं, कोई किसी से कोई हेर फेर नहीं है जी, कोई किसी कोई किताब की कॉपी भी नहीं है। मैटर तो किताबों में छापा, पर किसी किताब की एक ही कॉपी नहीं, दो चार किताबों से बढ़िया बढ़िया मैटर निकाल के मैंने आपको शॉर्ट नोट्स दिए हैं भाई। लेकिन ये मैं आपके साथ पूरा वादा करूंगा कि जितना मैटर आपके क्लास में करवाया जा रहा है ना, निन्यानवे परसेंट मैटर आपको नोट्स के अंदर मिल जाएगा। एक परसेंट ऐसा चांस आएगा जो आपके लिए मैटर नया मिले।
वो फिर बुकों में नहीं होगा, वो करंट मैटर ही उठाया जाएगा फिर वो, समझ रही बात ही। और मैं जहां तक है कोशिश ये करूंगा कि 100% मैटर देने की मैं मेरे अपनी कोशिश करूंगा। जो चीजें पूरी भूगोल में क्लास में याद करने की कोशिश करूंगा, आपको पॉइंट टू पॉइंट याद कराऊंगा। आप एक दो क्लास लगा के देखें, आपको पता लग जाएगा। मेन बात ये, ठीक है। आज के लिए इतना ही करेंगे जी। हाँ जी।
Thank you.